हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू टूलिप स्टिप्स पोर्यू दोस्तों आप यह जो देख रहे हैं यह मैंने बनाया है थ्री लेयर फ्लावर टावर जो कि ब्रोकन पोर्ट होते हैं उनसे क्योंकि अभी हमारे हां राजस्थान में अंधर का दोर चल रहा है पिछले एक मेने से और इतने ज़्यादा टूटे हैं कि हद नहीं तो गाडनर्स के मंद में जरूर आता है कि टूटे पोर्ट का क्या किया जाए तो यह देखे दोस्तों मैंने टूटे वी पोर्ट से ही यह फ्लावर टावर बनाया है काफी खूबसूरत लग रहा है यह मैंने बनाया था एक से बनाया है तो चले स्टार्ट करते हैं देखिए दोस्तों यह मैंने एक प्लास्टिक का टब लिया है और इसके नीचे ड्रेनेज होल बनाया है और उसके ओपर रख दिये मैंने ठीकरी के टुकड़े और यह देखिए ब्रोकन पोर्ट बिल्कुल टूटावा पोर्ट नीचे कि अंडर इसके निकली होई है एक साइड से ईचा और एक साइड से नीचा है तो अब मैं इसको फिक्स कर देती हूं इस तुप आ लिया है तो टूटावे गंभा फिट कर दिया है अँदें प्विच के ब्लेक निध. सिंपल पीवी सी पाइप उसमें ब्लैक कलर किया वा बीच में पट्टी बनाई है बाकि इसमें कोई डिजाइन कुछ नहीं किया वा है तो इस तरीके से मैंने देखी थ्री लेयर बना लिए हैं चूंकि गमला मेरा एक साइड से जादा और एक साइड से कम तूटा वा है इसलि में करते हैं सलेक्ट पोधो का कि कौन से पोधी लगाए जाएं तो सबसे पहले मैं लगा देती हूं पर्सलीन की कटिंग टब के अंदर दोस्तों पर्सलीन और पॉर्चुला का दोनों प्लांट ऐसे हैं जो गर्मियों में खूब फूल देते हैं और अभी आगी बारिश का मुसरम आएगा उसमें भी काफी अच्छी फ्लाउरिंग होगी और सबसे बड़ी बाग कि बहुत जल्दी से ग्रोथ हो जाती है इनकी और छोटी से छोटी कटिंग भी इनकी लग जाती है तो देखें छोटी छोटी कटिंग करके मैंने पर्सलीन लगा दी हैं अब मैं लग तो दौस्तों चली ग्सट्र जो इसकी जो कटिंग सब्किन निकाल देती हूं क्योंकि अपना उद्दिश्य इसको आदा मिट्टी में दबाना और आदा बार निकालना है बाकी ग्रोथ करने के बाद में आप खुद देख लेंगी कि एक मैने बाद में इसमें कैसी ग्रोथ होती हैं तो अपने को बहुत जादा ताम जाम इसका नहीं रखना है अब हम और लाल कलर के इसमें काफी सुन्दर फूल आते हैं आप इसकी जगह एसपरेगस लगा सकते हैं आपके पास कोई और प्लांट हो वह लगा सकते हैं तो साइपरेस वाइन लगाने का मेरा उद्धिश्य यह है या तो मैं इसको बॉल शैप में कटिंग कर दूंगी या इसको चारों तरफ हैंग करते हैं लगा देंगे तो काफी खूब सुरत से अपना फ्रावर टावर बन करके तयार हो जाएंगा तो चलिए देखते हैं एक मैने बाद का रिजल्ट यह देखी दोस्तों एक मैने बाद में मेरी साइप्रस वाइन मेरा बॉलिवियन जियो और मेरी पर् कि मुझसे रहा नहीं गया हलांकि इसमें आपको थ्री लेयर अच्छे से नजर नहीं आरी जो मेरा गमला है टूटा वह नहीं दिख रहा तो वैसे तो यह ऐसे खूब सुरत लग रहा है लेकिन फिट भी मैं नीचे से पर्सलीन की कटिंग कर दूँगी थोड़ी से बराबर क्योंकि किदर से देखो ज़्यादा भरावा और किदर से कम यह तो पोजे की ग्रोथ पे डिपेंड करता कि किदर इसको ज़्यादा धूप लग रही है और किदर चाहूँ तो इसके अच्छे से कटिंग करके इसको और भी खूब सुरत बनाया जा सकता है लेकिन देखिए सितारी जैसे फूल काफी अच्छे लग रहे हैं और तूटे वे गमले का भी यूज हो गया तो दोस्तो इस तरीके से तूटे वे गमले का यूज करकी हम थ्री लेयर फ्लावर टावर अपने घर पर तयार कर सकते हैं अपने गार्डन को और भी खुबसरत बना सकते हैं अगर आपको कोई क्वेरी हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट किजिएगा थैंक यू फॉर वोचिंग बाई